हाई फ्रेंट्स मैं पिंकी मैं आप सबको स्वागत करती हूं मेरा चलन में तो आज आप देखी सकते हो मैं और एक पैट का रिव्यू लेके आ गई हूं यह बर्टिंट पैट जो डबल एक्सिमिन में आता है इसका अन्वाक्सिंग वीडियो मैंने मेरा चलन में डाल दिया है आप लोग देख सकते हो ठीक है मेरा चलन को एक्स्प्रोर कर सकते हो तो यह जो वीडियो होने वाला है मैं परसनली इसको यूज करके मुझे कैसा फिल हुआ है उसका वीडियो है उसका रिव्यू है कि यह पैड बहुती एफूडबल प्राइज में हम लोग को मिल जाती है 175 मने 200 में 40 डबल एक्सिल पैड हम लोग को मिल जाता है लेकिन अभी कोस्टिन है क्या यह पैड हम लोग मतलब हेबी फ्लो के लिए यूसफूल है या मीडियम फ्लो के लिए हम लोग क्या यूस कर सकते है क्योंकि इतना एफरडबल प्राइस में कोई भी पैड अभी नहीं म तब आपको पता चलेगा क्या यह पैड आपको खरिदना चाहिए कि नहीं चाहिए ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते है तो देखिए फ्रेंट्स यह डबल एक्सिल में आता है 40 पैड एक्स तीन सो बीस एमेम का तो यहां पर देखिए लिखा हुआ है एडवांस लॉक प्र कारण स्कीन फ्रेंडली है यह पैड एंटी रैसेस एंटी टैनिंग है तो यहां पर इसका सारा क्वालिटी दिया हुआ है एट लेयर प्रोटेक्शन है कॉटनी सॉप्ट टॉप लेयर है ओडर लिकेज ओडर लॉकिंग सिस्टेम है एक्स्टा लॉंग विद वाइडर बंकॉसान लीए ठीक है और यह बर юढर टीन का सारा प्रोड़क्शन यहां पेडिया हुआ है और साइड में का कीतना से लप्लाइब दिया है लेका हुआ है यह तीन यार से आरब से यह चल जाएगा ठीक है और यहां पर बीभी नहीं सब लिखा हुआ है तो धेखे पेड केरई उन्हें सब हैसे निन की अधेमग been you ता निकाल के दिखा रहे हूं निए अगल उसiba हैं आ चान्स है तो काफी अच्छा और इतना प्राइस में इतना अच्छा करके पैट मतलब हम लोग को प्रुवाइट कर रहा है यह बहुत ही बढ़िया बात है वर्टिन का तारीप का बात है तो चलिए पैट को हम लोग को ओपन करते हैं ठीक है तो यहां पर देखे स्टीक दिया है तो आप देख सकतो फ्रेंस पैट काफी लॉंग है यह 320 mm का पैड है जो काफी लॉंग पैड है यहां पर लिखा है हेवी फ्लो मीडियम फ्लो के लिए है तो अभी मैं बताऊंगी यह सच मुझ में हेवी फ्लो के लिए काम करता है कि नहीं आप वीडियो में बने रही है तब तक ठीक है तो देखिए फ्रेंस यह कॉट्टनी पैड है इसका टॉप्सिट एकदम कॉटनी है थोड़ा सा हड और हुट है ऐ में बताम हेगदम सॉप्ट कॉट्टन नहीं है थोड़ा इसका जो फैब्रिक है थोड़ा थिक है यह थीक मैक्सी पैड में आता है काफी थीक बैड है थीक है में जब बुलड गिरेगा तो प्लास्टिक में मतलब लीकेज पॉब्लम नहीं होता हार पैड में दिया जाता है आप देखते इसका स्टीकिनेस इसका बहुत ही अच्छा है पैंटी में अच्छा से स्टीक हो जाता है ठीक है तो इसका एक यूस पी है इसमें डबल विंग्स ह जो पैट को काफी मतला दूसरा पैट से अलग करता है तो आप देख सकतो देखिए डबल विंग्स है देख लीजे ठीक है यह डबल विंग्स है जो पैट को मतला स्वारी पैंटी को अच्छा से स्टिक कर देता है स्रिंग नहीं होता है ठीक है पैंटी में स्रिंग नहीं होता है मतलब स्रिंग मतलब पैंटी में अच्छा से चिपक जाता है इधर उधर या नहीं होता है मतलब जितना घंटा यह चलता है ठीक से बैठ रहता है तो आप देख सकतो फ्रंट्स यहाँ पे डिजाइन देख सकतो पैट का कैसे डिजाइन किया हुआ है ठीक है यहाँ पे चैलेनिंग किया हुआ है यह मतलब जिसके कारण ब्लैट इधर उधर ना जा सकता है और इसका तो इसका कारण आपको भीगा-भीगा मैसूस नहीं होगा, मतलब यह जो पैड है एकदम ड्राइ-ड्राइ रहेगा, आपको कोई भीगा भीगा नहीं लगीगा, यह खासियत है इसका, क्योंकि यह पैड भी थोड़ा थीक है, तो और इहां पे जेल बेस लिखा हुआ है, तो म लिखा तो है ज्यूल बेशतों बलड को सायद जिल में कवरट कर जता है तो यह भीगा भीगा फिलिंग नहीं होता है ब्लाइए यह स्टेन जाता है यहां पर दीख जाता है सेकेंड है इसका जो देखिए यह मतलब डबल इसका मुविंग्स है इसलिए लिकेज को प्रोटेक्शन करता है आपको पैंटी में या आपका क्लोथ में यह लिकेज नहीं करेगा ठीक है मतलब स्टेंड नहीं लगेगा कप्ड़ा में जो यह इस इस मतलब बड़ा बड़ा ब्रैंड को यह हरा सकता है मतलब कंप्यार में आ जाता है क्योंकि पैट काफी अच्छा है मैंने विस्वर्ट स्टेफी नाइन और भी ब्रैंड का कही भेडियंट ट्राइब करके देखिए है आस तक आप मेरा प्रीबिएस वीडियो सब चेक कर स तो वह सब में कुछ न कुछ कमियां होता है लेकिन इतना वह थोड़ा कॉश्टली भी मिलता है लेकिन यह पैड इतना सस्ता में इतना अच्छा पैड मिल रहा है वाइदर बेग यह वीडियो कोई स्पॉंसर नहीं है मेरा खुद का जिनूइन ओपिनियन है ठीक है तो कोई सुचशने के इतना्ता मैं तारीप कर रहे हैं यह स्पॉंसर वीडियो स्पॉंसर वीडियो नहीं है ठीक थी मैं मुझे्टार से मिल गिया है नहींद यह पैड मतलब मेरा हेवी फ्रोक के टाइम में इतना अच्छा मुझे प्रेर से किया है मेरा पीडिड का जो पेन होता है हर गर्स को वह आराम मतलब हम लोग मुझे बहुत ही रिलिप किया है यह पैड मोटा मोटी 5-6 गंट आराम से चल जाता है और आराम से मतलब निश्चिंत हो की आप बैठे रह सकतो कि यह लिकेज प्रोटेक्शन है लिकेज नहीं होता है तो आड़ाम से आप मतलब कोई भी काम कर सकतो घर का या ओपीस का यह ओपीस गोंग गल के लिए या जो फो इंग गल के लिए बहुत ही अच्छा पैड है अड़ाम से आप यह पै आप ले सकतो ओन-लाइन ओर छहां से एप ले सकतो। मेरा लिंक मैं फने चाहब दे दूंगी दवते सब्सक्राइब इस वियरी उसे में सब्सक्राइब हुआप ऑगमोन की यह पीड़ ले सकता अऔर यह पाद सबस्क्राइब करें जैसे सबस्क्राइब को फ्रेस रखेगा लेकिन इसको कोई अलग सार्वह अलोन्च सर्व यह नाचिर्लाइब को तोस्य मजिए सम्किए हिंग के तोस्लिक्ट त्या बॉह ऩह फ्रेग्नेंस दिया जाता है इसमें फ्रेग्नेंस नहीं है और यह छोड़के बाकी सब कुछ इसका पर्फेक्ट है ठीक है इसका अब मैं भूल देती हूं फिर से यह क्या क्या काम करता है देखिए यह लॉंग पैड है आप नाइट में यूज कर सकते हो लीकेज प्रूब है इसमें कोई स्टेन नहीं लगेगा पैंटी में या बेड में ठीक है और यह डबल विंग से इसका ईॉस पी है आणाम से यह पैंटी में स्टीक हो जाता इत्लक है इसका कारण मतला हूं बूहुत देक करता है जल में कर देता ब्लड को और कोईक लिए अब्सर्ब कर लेता है ब्लड को और भीगा भीगा मैंसुस भी नहीं होता है पैड आप जितना दित तक मतलब 6 गंट आराम से यह यूज कर सकतो ठीक है और थोड़ा इसका टॉप सी थोड़ा सा मतलब जैसे स्टेफी में थोड़ा सॉप्ट है थोड मेरे तरप से 100% गैरेंटी मतलब 200% मैं इसका इसके लिए जा रही हूं ठीक है यह मेरा पर्सन जेनुएन है क्योंकि कोई-कोई सुच सकता है क्या ठीक है तो चले फ्रेंट आज के लिए इतना ही और मेरा वीडियो अगर अच्छ लगा तो प्लीस चैलन को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर दोगे लाइक कर दोगे तो मुझे थोड़ा मोटीबेसिन मिलेगा ठीक है तो इसलिए मैं बार-बार बोलती हो थोड़ा मुझे मोटीबेसिन करिए तो आपके लिए अच्छ-च्छा मैं कॉंटेंट लेकर आओंगी तो चलिए फ्रेंट्स आज के लिए ठीक्यू बाइब डगी